दोस्तों, वेलकम बैक। मैं हूं आपका दोस्त Vipan and today we going to start six December के इंपॉर्टेंट Current Affair। कोई भी आपको डाउट लगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो और पीडीएफ के लिए हमारा चैनल SVM tutor को फॉलो कर सकते हो ऑन दी टेलीग्राम। सो भाई फर्स्ट जो सिक्स दिसंबर को हम कमेमोरेट करते हैं क्योंकि इसी दिन बी आर अंबेडकर की डेथ एनिवर्सरी है। ओके, देन ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हमारे फादर माने जाते हैं भाई। ओके, जो हमारा आर्टिकल 32 है उसको इनके द्वारा कहा गया था heart and the soul of the constitution. Okay जी, ये क्या है हमारा राइट टू रेमेडीज, जो रेमेडीज के बारे में है वो हम कभी अगर पॉलिटी की क्लास करेंगे देन आपको पता चलेगा। अब अंबेडकर जी न्यूज़ में थे क्योंकि इनका एक सर्किट है हमारे टूरिज्म सेक्टर को प्रमोट करने के लिए हमारी गवर्नमेंट की ओर से इस इनिशिएटिव को लिया गया, जो उनकी लाइफ के रिलेटेड जो भी हमारी सिटीज़ हैं, कुछ भी एरियाज़ हैं, उनको ये डेवलप करेंगे। आने वाले टाइम में इस पर टूरिज्म सेक्टर हमारा इंक्रीज होगा। जैसे कि जो कवर करेगा मियो को, जो कि जहाँ पर अंबेडकर जी की बर्थ प्लेस है भाई नागपुर, जो कि जहाँ पर ये बुद्धिज़्म कन्वर्ट हुए, एंड ट्वेंटी सिक्स्थ जो अलीपुर रोड दिल्ली में, वहाँ पर उन्होंने अपना लास्ट वाला टाइम स्पेंड किया, and Dadar in the Maharashtra where जो उनकी जो उनको दफनाया गया। ठीक है, सो इम्पोर्टेंट है, सभी प्लेसेस आपसे पूछ सकते हैं अंबेडकर सर्किट में कौन सी चीज़, हमारी कौन सी सिटी, कौन सा एरिया कंसिडर नहीं किया जाता, देन आपको एक डिफरेंट डाल देंगे, देन आपके लिए डिफिकल्टी यहाँ पर बन सकती है। अगर आपने पढ़ा है देन आपको ईजी होगा। नेक्स्ट वही वर्ल्ड सॉइल डे फिफ्थ दिसंबर को बनाते हैं। थीम क्या है? Soils where food begin. Mainly आपको पता है सॉइल के रिलेटेड जो भी अवेयरनेस फैलाएंगे, हमारे हेल्थी इकोसिस्टम को प्रमोट करेंगे, ओके, उनके बारे में यहाँ पर बातचीत होगी on the world soil day को। जो international union of soil science के द्वारा रिकमेंड किया गया था इन 2002 में, लेकिन 2014 में 5 दिसंबर को हमारी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली क्या है भाई, जहाँ पर 193 मीन्स कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं, इसका मेंबर है, सभी कंट्रीज यहाँ पर वोट डाल सकती हैं। लेकिन जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल होती है उसके अंडर ओनली 15 कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं, उसका मेंबर होती है, जिसमें से 5 होंगी परमानेंट जिनके पास होगी वीटो पावर, ठीक है जी, एंड 10 होंगी टेम्परेरी, ठीक है। सो ये ध्यान में रखियो, यूनाइटेड नेशन है जो यूनाइटेड नेशन जो वर्ल्ड में पीस को बनाने के लिए काम कर रहा है after the world war second, जो कि 1945 को बनाया गया था 24 अक्टूबर को, उसके जो मेन ऑर्गन में से एक है United Nation Security Council and हमारा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली।
नेक्स्ट यहाँ पर national advocate day third December को हमने कमेमोरेट किया, जो किसके द्वारा करवाया जाता है भाई, by the lawyer committee of India, जो कि birth anniversary of doctor Rajendra Prasad को हम कमेमोरेट करते हैं, जो कि हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे और साथ ही में एक एमिनेंट लॉयर थे। दैट्स वाई उनके बर्थ को एज कमेमोरेट करते हैं। और 1962 को उनको भारत रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर film maker S S Rajamouli, सभी जानते हो भाई, बेस्ट डायरेक्टर हैं आर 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 मूवी के लिए इनको दिया गया New York film critics circle के सर्कल में, ठीक है। और यहाँ पर आर आर मूवी तो आपको पता ही है, पहले बाहुबली आई थी इनकी, बाहुबली वन टू बहुत अच्छी मूवी थी, दैट्स वाई इनको इनके लिए इस अवार्ड को दिया गया। न्यूयॉर्क फिल्म अवार्ड है, लेकिन हमारी इंडियन अवार्ड फिल्म को दिया गया है, दैट्स वाई हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। लेकिन और यहाँ पर इंपॉर्टेंट ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो इंटरनेशनल लेवल पर आपको ऑस्कर के बारे में पता होना चाहिए, ऑस्कर से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, लेकिन जो कंट्रीज अलग अलग करती हैं उनको हमको ध्यान में रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है जी। नेक्स्ट भाई, विजय हजारे ट्रॉफी अभी हाल ही में न्यूज़ में थी, क्रिकेट टूर्नामेंट है जे, इसके साथ में कुछ और टूर्नामेंट है जैसे हमारे Ranji trophy, Syed Mushtaq Ali trophy and Vijay Hazare trophy. ये हमारे डोमेस्टिक इवेंट्स होते हैं भाई। टेस्ट की फील्ड में रणजी ट्रॉफी होगी, जो मुश्ताक अली ट्रॉफी होगी टी ट्वेंटी की उसमें होगी, देन वनडे की फील्ड में मीन्स के विजय हजारे ट्रॉफी जो इंडिया में डोमेस्टिक लेवल पर खेली जाती हैं। और रणजी ट्रॉफी को 2022 में मध्य प्रदेश ने जीत लिया एंड सैयद मुश्ताक अली को मुंबई ने एंड जो हमारे विजय हजारे है ट्रॉफी को सौराष्ट्र ने। जी क्या होना भाई, ऋतुराज ऋतुराज गायकवाड़ न्यूज़ में थे क्योंकि उन्होंने एक ओवर में सेवन सिक्सेस लगाए थे। ओके, देन यहाँ पर इन्होंने जीत लिया बाय दी, कहाँ पर मैच चल रहा था, इन दी अहमदाबाद गुजरात में, जो कि नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, वहाँ पर अभी हाल ही में वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्टेडियम बना था। और जो हमारा आईपीएल हुआ था, आईपीएल का लास्ट मैच भी कहाँ पर हुआ था, इन दी अहमदाबाद गुजरात नरेंद्र मोदी स्टेडियम में, जिसको गुजरात ने जीत लिया था। किसको हराकर, राजस्थान को हराकर। सो वैसे तो पूछने के चांस कम है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। देन भाई जो तीन इंडियन ओरिजिन वुमेन्स हैं अभी हाल ही में सिलेक्ट की गई Australia superstar of STEM. STEM क्या है, स्टेम की फुल फॉर्म देखो, science, technology, engineering and mathematics की फील्ड से बिलोंग करने वाले इनको एज आ जो मीडिया आइकॉन की तरह दर्शाया जाएगा, इनको ज़्यादा प्रमोट किया जाएगा, सभी के लिए रोल मॉडल की तरह काम करेंगे। इनके नेम देखो भाई, Nalima Kadaila, doctor Anna Baburamani, then doctor Indrani Mukherjee. So ये अलग अलग फील्ड से बिलोंग करती हैं, जैसे कदियाला जो कि आईटी प्रोग्राम मैनेजर है, देन जो बबूरामानी है जो कि एक साइंटिफिक एडवाइज़र है, देन मुखर्जी है एक डीप टाइम जियोलॉजिस्ट है in the university of Tasmania.
सो इनको एज अ यहाँ पर ऑनर किया गया। नेक्स्ट भाई, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, ये मनरेगा स्कीम है जो कि इंडिया में लाई गई थी, जो हमारे रूरल एरिया में कुछ हमारे लोग हैं जिनको वर्क की ज़रूरत है, अनस्किल्ड वर्कर्स हैं, उनको नौकरी प्रोवाइड करने के लिए इसको स्टार्ट किया गया था। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एक पैनल बनाया गया है जो इसमें सुधार लाने की कोशिश करेगा, जो कि हेड किया जाएगा by the Amarjeet Sinha and साथ ही में जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र है हमारे अनंथा नागरेश्वरन नागरेश्वरम, उनके द्वारा भी इसको, इसके बीच में वो मेंबर हैं जो बातचीत करेंगे कैसे हम इसको ज़्यादा इफेक्टिव बना सकते हैं, हमारे रूरल एरिया तक इसको पहुंचा सकते हैं। जहाँ पर क्या है, हंड्रेड डे तक की जो हमारी अनस्किल्ड वर्कर्स को नौकरी प्रोवाइड करने के लिए इस स्कीम को लाया गया था 2005 में। ओके, मैंने अभी हाल ही में आपको पता है अभी ये न्यूज़ में चल रही थी जो गवर्नमेंट के द्वारा इसको डिजिटल करने, डिजिटलाइज करने की कोशिश की जा रही थी, क्योंकि जो रूरल हमारे एरिया में पीपल रहते हैं उनके पास मोबाइल तो होता है, हो सकता है हो, लेकिन उनको अपनी अटेंडेंस लगाने का नहीं मालूम होता, नहीं पता चलता। दैट्स वाई उनको डिफ़िकल्टी सहनी पड़ रही थी। दैट्स वाई भी हमारी जो सरकार के द्वारा जो लाई गई है और आने वाले टाइम में अपनी रिकमेंडेशन देंगी, जो अपनी रिपोर्ट को सबमिट करेंगी फरवरी 2023 तक के लिए। ओके, नेक्स्ट भाई, सवार धरोहर फेस्टिवल जो कि हमारी ministry of culture and Swar Dharohar foundation के द्वारा करवाया गया, कहाँ पर? न्यू दिल्ली में। जो म्यूज़िक आर्ट लिटरेचर फेस्टिवल है जो कि शोकेस करता है आइकॉनिक आर्ट को, कल्चर ऑफ इंडिया को, जो हमारा लिटरेरी आर्ट है, हेरिटेज ऑफ इंडियन स्टेट्स को जहाँ पर प्रमोट करता है, इसको दैट्स वाई करवाया जाता है। जहाँ पर सूफी म्यूजिक लिटरेचर फेस्टिवल सभी जहाँ पर करवाए जाते हैं। ठीक है जी, सो ध्यान में रखना कहाँ पर हुआ और किन के द्वारा करवाया गया, ministry of culture and Swar Dharohar foundation के द्वारा। नेक्स्ट यहाँ पर तमिलनाडु न्यूज़ में था, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने क्या किया, जो पेंशन को इंक्रीज़ किया, जो कि हमारे डिफरेंटली एबल्ड पर्सनस हैं, हंड्रेड से उनको फिफ्टीन हंड्रेड कर दी एंड साथ ही में उनको कहते हैं उनको लैपटॉप प्रोवाइड करेंगे, साथ ही में जो अदर बेनिफिट्स हैं उनको प्रोवाइड किए जाएंगे, जैसे मोबाइल क्लिनिक के। पहले देखो जो जो हंड्रेड थाउजेंड से फिफ्टीन हंड्रेड कर दी, लेकिन जो पंजाब है, हमारी पंजाब की स्टेट है, वहाँ पर आपको सभी को पता होना चाहिए जो हमारी ओल्ड एज पेंशन है कितनी है, फिफ्टीन हंड्रेड। जो अगर पंजाब से बिलोंग करते हो सो ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, सो ध्यान में रखना। नेक्स्ट भाई, global cost of living survey अभी हाल ही में लॉन्च किया गया, जिसमें बताया गया अभी जो मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी है टू लिव, जो daily cost of the living कितनी है, जिससे उसके अकॉर्डिंग उनको किया गया कंसिडर 172 सिटीज़ को कंसिडर किया गया इसमें। ओके, जिसमें फर्स्ट नंबर पर न्यूयॉर्क रही यूएसए की, then Singapore, then Tel Aviv Israel की कैपिटल, देन यहाँ पर कैपिटल नहीं है वैसे मेन इनकी सिटी है। इसराइल के कुछ जो कंट्रीज़ हैं इसकी जो जेरूसलम कैपिटल है उसको नहीं मानते, वो इसको तेल अवीव को मानते हैं।
Then Hong Kong and then Los Angeles. और सबसे कम जो कॉस्टली सिटी है हमारी, लीस्ट कॉस्टली सिटी कौन सी है? डेमास्कस। नेक्स्ट हमारे कुछ क्वेश्चंस हैं। Who present the national award for the empowerment of persons with disability 2021 और 22 के लिए? सो, किन के द्वारा भाई? सो मेनली यहाँ पर president of India Draupadi Murmu के द्वारा दिए गए, जो भी हमारे डिस हमारे डिसेबिलिटी पर्सनस हैं, ठीक है, उनको डिसेबिलिटी पर्सन हैं उनको प्रमोट करने के लिए, उनको एम्पावर करने के लिए ये दिए गए इन दी न्यू दिल्ली में, ठीक है जी। ऑन दी ओकेजन ऑफ हमारे international day of personal with disability कब था? 3 दिसंबर को। नेक्स्ट यहाँ पर देखो, कहते हैं वो first G twenty Sherpa meeting कहाँ पर होगी? शेरपा मीटिंग कहाँ पर होगी? ये होगी भाई इन दी उज्जैन राजस्थान में। ये रहा उज्जैन राजस्थान में इसको करवाया जाएगा। अब ऐसी अलग अलग सी मीटिंग होंगी, जैसे कि फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा भी हाल ही में अनाउंस किया गया जो G twenty finance minister and central bank governor जो मीट होगी कहाँ कब होगी, कहाँ पर होगी? इन दी बेंगलुरु फरवरी में होगी। सो, और साथ ही में आपको पता होना चाहिए भी 1 दिसंबर से लेकर 30 नवंबर तक जो हमारी जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंटशिप है किसके पास है भाई? इंडिया के पास है। सो, इससे पहले जो 2022 में किसके पास थी? इंडोनेशिया के पास थी। ओके, सो इम्पोर्टेंट है जो ध्यान में रखियो। देन यहाँ पर देखो जो फॉर्मर सीईओ थे नीति आयोग के अमिताभ कांत, अब कौन बन चुके हैं भाई बताओ? यहाँ पर परमेश्वरम अय्यर, परमेश्वरम अय्यर ये बन चुके हैं हमारे सीईओ सीईओ ऑफ नीति आयोग। लेकिन जो पहले थे अमित कांत, अमिताभ कांत, इनको जी ट्वेंटी के शेरपा बना दिया गया था, जिन्होंने रिप्लेस किया था हमारे पीयूष गोयल को, जो कि हमारे ministry of commerce industry and consumer affair minister हैं। ओके, अब कंज्यूमर अफेयर देखो, यहाँ पर कंज्यूमर ना, कंज्यूमर की प्रोटेक्शन के लिए मीन्स कि उनको बताने के लिए, उनको अवेयर करने के लिए एक मस्कट लॉन्च किया गया था, वो प्लीज़ आप बता सकते हो? सो देखो वो कौन था? जागृति। जागृति नाम का कैम्प जो एक मस्कट लॉन्च किया गया था बाय दी जो इस कंज्यूमर अफेयर डिपार्टमेंट के द्वारा, जो कि हमारे कंज्यूमर्स हैं, जो भी हम हम हैं, कोई चीज़ ले रहे हैं, सो हमको पूरी तरह उसकी जागरूकता होनी चाहिए उस प्रोडक्ट की, हम कैसे उसको ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, उसके बारे में अवेयरनेस फैलाने को उसको स्टार्ट किया गया था, ठीक है। अब यहाँ पर देखो कहते हुए जी ट्वेंटी के बारे में बता रहे हैं, 2021 में इटली में हुई, 2022 में इंडोनेशिया में, इंडोनेशिया में कहाँ पर? बाली में।
ठीक है। देन यहाँ पर 2023 में इंडिया में होगी, देन 2024 में ब्राज़ील में, देन 25 में साउथ अफ्रीका में। जी ट्वेंटी में कौन कौन सी कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं? G seven plus Russia plus J हमारी अदर कंट्रीज। इनके नेम आप प्लीज़ ध्यान में रखियो। जी सेवन कंट्रीज कौन कौन सी हैं जिन्होंने, जो countries mainly world war second में एक अहम भूमिका में थी। वर्ल्ड वार सेकंड में कौन कौन सी कंट्रीज अहम भूमिका थी में थी? देखो, एक तो यूएसए था, फ्रांस था एंड यूके, ये तो एक पार्टी की ओर, इधर की ओर जापान एंड साथ ही में जर्मनी एंड एक था हमारा रशिया। रशिया तो लेकिन इधर था, रशिया तो जी एट का मेंबर था, लेकिन 2014 में क्या किया इसने, जो क्रीमिया रीजन को हथियार लिया था यूक्रेन के, दैट्स वाई इसको इससे निकाल दिया गया जी एट से और जी सेवन ग्रुप बन गया। जी सेवन ग्रुप में ये तो फाइव कंट्रीज तो ये हो गई, USA, France, UK, Japan and Germany. देखो फ्रांस, जर्मनी एंड साथ ही में इटली, भाई इटली भी थी ना, इटली जो जर्मनी का साथ दे रही थी उस दौरान, इटली भी थी। Italy, USA, UK, Japan, France and Germany, ये तो सिक्स पार्ट तो ये हो गए, एंड साथ ही में एक कनाडा, ये सी जी सेवन ग्रुप का पार्ट है। ओके, और जी सेवन ग्रुप के द्वारा एक आपको पता होगा F A T F, F A T F की लिस्ट लॉन्च की जाती है, जिसमें से अभी हाल ही में पाकिस्तान को उन्होंने वापस उससे बाहर निकाल दिया है, जो उसकी ग्रे लिस्ट है। अब जो ब्लैक लिस्ट में कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं, ब्लैक लिस्ट में टू कंट्रीज़ हैं, कौन कौन सी? Iran and, and North Korea. So आपको पता है किम जोंग उन वो उनके वहाँ पर लीडर हैं। So G twenty countries Argentina, Australia, Brazil, China, European Union, India, Indonesia, Mexico, Saudi Arabia, South Africa, South Korea and Turkey. So India G twenty का पार्ट है, लेकिन जी सेवन और जी एट का पार्ट नहीं था, ठीक है। सो नेम आप प्लीज़ एक दो बार रीड कर लेना, आपके लिए आसानी हो जाएगी। कई बार क्या पता आपको कैसा क्वेश्चन पूछ ले एग्जामिनर। नेक्स्ट भाई, what is the name of eighteenth edition जो हुआ था ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज का, जो इंडिया और यूएसए के बीच में, कौन सा था भाई? वो था हमारा युद्ध अभ्यास। कहाँ पर हुआ था? इन दी उत्तराखंड। सो चाइना ने भी इसका विरोध किया था, अभी वो बता रहा था अभी हमें इंडिया को, इंडिया और चाइना के बीच में अच्छे संबंध तभी एस्टेब्लिश होंगे, देन एक दूसरे के बीच में कोऑर्डिनेशन अच्छा होगा। भी हमने एक दूसरे के बीच में पहले एक कॉन्ट्रैक्ट था, भी हम एक दूसरे के साथ वाले रीजन में कुछ हद हद तक प्रैक्टिस नहीं कर सकते, कोई एक्सरसाइज नहीं कर सकते। लेकिन इंडिया ने कहा भी हम बताकर कर सकते हैं, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं था। दैट्स वाई न्यूज़ में था यार, इतना नहीं है भाई, हिंदी ध्यान रखना कि युद्ध अभ्यास इंडिया में कंडक्ट हुआ इन दी उत्तराखंड, किसके बीच में, इंडिया और यूएसए के बीच में। और एवरी ईयर ये अल्टरनेटिवली होता है, पहले अब इंडिया में होगा, नेक्स्ट ईयर होगा in the USA and then फिर इंडिया, ऐसे ही चलता रहता है भाई। अब यहाँ पर देखो कहते हैं एटीन एडिशन हुआ युद्ध अभ्यास का, कहाँ पर हुआ, इन दी उली उत्तराखंड में, यूएसए और इंडिया के बीच में, मेनली कोऑर्डिनेशन को बढ़ाने के लिए जो हाई वॉरफेयर एक्टिविटीज़ में। और यहीं पर हमने काइट्स, पता है काइट्स क्या है, प्रीवियस वीडियो में देखा था ना, जो चील्स का हमने यूज़ किया है ड्रोन को, ड्रोन को ट्रेस करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट भाई, यहाँ पर तो पहले आंसर बता दिया। देखो फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2022 और 23 के लिए जो बिजनेस वैल्यू है जेम की प्लेटफॉर्म की, वो सरपास कर चुकी है 1 लाख करोड़ को। अब जेम कहते हैं फर्स्टली कब इंट्रोड्यूस हुआ था, ये 9 अगस्त 2016 को इंट्रोड्यूस हुआ था। ये क्या है भाई, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है, जो कि वन स्टॉप पोर्टल है, जो कि फैसिलिटी जो ऑनलाइन प्रोक्योरमेंट के लिए common use of goods and service के लिए काम करती है। इसका मेनली एम क्या है, transparency, efficiency and speed in public procurement को इंक्रीज करना, जहाँ पर प्रमोट करना, ठीक है। सो 2016 में इसका आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर देखो जाक्सा, ये क्या है, स्पेस एजेंसी है, कहाँ की, जापान की। ओके, देन यहाँ पर इसने क्या किया, एक जो recently use steam to power its spacecraft belong to which country, जो एक इन्होंने किया, यूज किया भाई स्टीम को, तो कौन सी कंट्री का था वो, वो था यूएसए का। जी पढ़ लीजिए आप, Japan agency JAXA has announced हमारा सक्सेसफुल यूज ऑफ स्टीम, जो कि to propel its spacecraft that was launched one of the payload aboard NASA's Orion spacecraft, ठीक है। सो ध्यान में रखना, स्टीम को यूज करने वाला बन चुका है भाई, इसने किया था। अब देखो who is the father of Indian navy, किनको मानते हैं भाई, बस देखो सुभाष चंद्र बोस मानते हो नहीं, then field marshal K M Cariappa, Subroto Mukherjee, then Chhatrapati Shivaji Bhonsle. So इसका राइट आंसर हमारा क्या है, छत्रपति शिवाजी भोंसले, मीन्स के Chhatrapati Shivaji Maharaj. Indian navy day कब मनाते हैं हम, 4 दिसंबर को। क्यों मनाते हैं भाई, इसी दिन ऑपरेशन ट्राइडेंट स्टार्ट हुआ था बाय द इंडियन नेवी, जो कि हमारा जो वर्ल्ड, जो हमारी 1971 में वार हुई थी इंडो पाकिस्तान वार, उसके में एक अहम भूमिका निभाता है इंडिया की विन में। अब 2022 में इसको हमने कहाँ पर बनाया भी, इन दी विशाखापट्टनम, लेकिन एवरी ईयर हम न्यू दिल्ली में बनाते थे, लेकिन इस दौरान हमारी जो पावर को दर्शाने के लिए हमने इसको विशाखापट्टनम में इसको सेलिब्रेट किया।
थीम क्या है? Going out to the never of the maritime. जो ऑपरेशन ट्राइडेंट के बारे में बता रहा हूँ अब 1971 में इंडो पाकिस्तान वॉर हुई थी। देन उस दौरान 4 दिसंबर को हमने इस मिशन को स्टार्ट किया। इसमें हमारे जो इंडियन नेवी ने कराची जो एयर उनका बेस उनका जो पोर्ट है वहाँ पर अटैक किया और उनका जो पूरी तरह सप्लाई को आउटर सप्लाई को कट कर दिया। सो एक अहम भूमिका निभाई थी इस शिप ने, जो इंडिया की फर्स्ट जो हमारी फर्स्ट टाइम ऐसी हमारी शिप के द्वारा किसी कंट्री को डिस्ट्रॉय किया गया था, किसी कंट्री की शिप्स को डिस्ट्रॉय किया गया था इस मिशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। सो यहाँ पर शिप पी एन एस कालीवर को हमने डिस्ट्रॉय किया, ठीक है। देन यहाँ पर देखो हमारी मेनली थ्री जो उस दौरान शिप्स थी, I N S Nipat, I S I N S Nirghat and I N S Veer, इन्होंने एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया था कराची के हमारे उनके पोर्ट को हमने अपने अंडर लेने के लिए। देन यहाँ पर देखो फादर ऑफ इंडियन नेवी हम मानते हैं छत्रपति शिवाजी महाराज को, जिनके द्वारा इंडियन नेवी को बनाया गया था, नेवल फोर्स को बनाया गया था अपने टाइम के अकॉर्डिंग 1674 में उनके द्वारा फाउंड किया गया था मराठा अंपायर को। Okay, then Indian navy consist civil navy and साथ ही में मिलिट्री नेवी यहाँ पर की जाती है, जो कि लीड की जाती है by the president of India, जिनको हम कहते हैं commander in chief. Chief of naval staff कौन है भाई हमारे? Admiral R Hari Kumar. And Indian navy कब फाउंड हुई थी? 26 जनवरी 1950 को। सो यहाँ पर ध्यान में रखियो, कई बार आपसे पूछन पूछ लें भी छब्बीस जो हमारी कब फाउंड हुई थी, आप कई बार टिक ना मत लगा दियो भी 4 दिसंबर को टिक मत लगा दियो। सो वो हम कमेमोरेट करते हैं ऑपरेशन हमारे ट्राइडेंट को। तो यहाँ पर देखो इंडियन नेवी के द्वारा कहते हैं has played important role on which of the following war. So कौन सी वॉर थी वो? इंडो पाकिस्तान वॉर 1971। और कोई ऐसी वॉर नहीं हुई जिसमें हमारी इंडियन नेवी ने नेवी का एक अहम भूमिका रही हो। देन भाई कहते जो दिस ईयर जो हमने कहाँ पर जो हमारे इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, कंडक्ट कर रहे हैं हमारे सेलिब्रेशन को कहाँ पर? इन दी विशाखापट्टनम में। नेक्स्ट भाई international volunteer day for the economic and social development has been observed on the which of the following day. So कौन से डे पर इसको कमेमोरेट किया? On the fifth December. Theme क्या है? सॉलिडेरिटी थ्रू दी वॉलंटियरिंग, ठीक है। इसका मेनली एम क्या है इस, इस डे को मनाने का? Highlight the power of using collective humanity to drive the positive change through the voluntary. जो वॉलंटरी के मीन्स के अपने आप से किसी की हेल्प करते हैं उनको वॉलंटियर कहते हैं, ठीक है। सो उनको कमेमोरेट करने के लिए जो स्टार्ट किया गया, ठीक है। यहाँ पर देखो देन विच बैंक को दिया गया अभी हाल ही में banker banker bank of the year award 2022 का फॉर द इंडियन सेगमेंट। कौन है भाई? वो बन चुका है कनारा बैंक। सो इसको ऑस्कर ऑफ द बैंकिंग सेक्टर भी कहते हैं इस अवार्ड को, banker, bankers bank. So Canara bank को ये अवार्ड से सम्मानित किया गया। कहाँ पर ग्लोबल बैंकिंग समिट चल रही थी इन दी लंदन, जहाँ पर जो उनके M D and C O हैं एल बी प्रभाकर, जो कि कनारा बैंक के हैं, उनके द्वारा इसको रिसीव किया गया था। सो ध्यान में रखियो M D and C O कौन है इसके, एल बी प्रभाकर। ये हमारी वहाँ की इमेज है। नेक्स्ट भाई, headquarter of centre for the monitoring Indian economy is located in which of the following place. So पहले आपको पता होना चाहिए जो हमारे centre for monitoring of Indian economy के लिए काम क्या करती है, ये एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, ठीक है। सो एक इकोनॉमिक थिंक टैंक है जो हमारी ग्रोथ के लिए बिजनेस इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए काम करती है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इन दी मुंबई। देन यहाँ पर देखो ग्लोबल वेज रिपोर्ट 2022 और 23 की, जो कि impact of inflation after the COVID nineteen, ठीक है, वो दर्शाती है। सो किसके द्वारा रिलीज की गई? सो किसके द्वारा रिलीज की गई हुई? ये की गई भाई इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, ठीक है। सो यहाँ पर देखो international labour organisation founded at the Paris peace conference हुई थी under the treaty of Versailles, जो कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हुई थी। सबसे जो हमारा ओल्ड संगठन की तरह माना जाता है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। India is the founding member में से एक था और I L O is only tripartite United Nation agency that bring together government, employers and workers from the 187 member countries. So सभी को यहाँ पर इकट्ठे लाती है जी, हमारी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है। एट, नाइन, एटीन, एटीन, हमारी 187 मेंबर कंट्रीज हैं इसकी, ठीक है। नेक्स्ट भाई इंटरनेशनल चीता डे कब ऑब्जर्व करते हैं हम? इंटरनेशनल चीता डे हम 4 दिसंबर को बनाते हैं। मेनली जो चीताज के बारे में अवेयरनेस फैलाने को, जो भी हमारे थ्रेटन में स्पीसीज हैं उनके बारे में बताने को। आपको पता होगा 8 हमारे चीताज थे जो कि एक नाम, नामीबिया नाम की कंट्री है, कहाँ पर है? इन दी अफ्रीका कॉन्टिनेंट। वहाँ से हम 8 चीताज को लेकर आए हैं इन दी मध्य प्रदेश कुनो नेशनल पार्क में, ठीक है। सो कुनो नेशनल पार्क में इसको लेकर आए थे। सो ऐसे लिए हम इसको कमेमोरेट करने लगे हैं अब। तो न्यूज़ में तो आपको पता होना चाहिए कुनो नेशनल पार्क कहाँ पर है, इन दी मध्य प्रदेश। 8 लेकर आए फ्रॉम दी नामीबिया, जो इंडिया में चीताज खत्म हो चुके थे, अब यहाँ पर कुछ आ चुके हैं। आने वाले टाइम में हम उनको स्टडी करेंगे, देन आने वाले टाइम में कुछ और चीताज लाने के हमारे चांस हैं इन इंडिया। देन अफ्रीकन चीताज हैं और वर्ल्ड में एक है एशियाटिक चीताज। ये इनके बारे में कुछ बातें ध्यान में रखियो। जो आईयूसीएन रेड लिस्ट में अफ्रीकन चीताज एक वल्नरेबल की स्पीसीज है, साइट्स की लिस्ट में अपेंडिक्स 1 में आता है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो 1972 में लाया गया था उसके शेड्यूल सेकंड में इसको रखा गया।
स्लाइटली ब्राउनिश है, गोल्डन स्किन है। मेनली ध्यान में रखियो ये हमारे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में पाए जाने वाली स्पीसीज है। सबसे ज़्यादा थाउजेंड जो भी बहुत अच्छे क्वांटिटी में है अभी तक ये, लेकिन जो एशियाटिक चीता है इसकी जो तादाद है बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है। ओनली कहते हैं हंड्रेड ही रह चुके हैं, only in the Iran, only Iran में ही पाए जाते हैं ये। और देखिए देन आईयूसीएन जो रेड लिस्ट है उसकी क्रिटिकल इंडेंजर्ड स्पीसीज है, अपेंडिक्स वन में है साइट्स की। Then world life protection act के अंडर शेड्यूल सेकंड में इसको रखा गया। ठीक है जी। सो यहीं तक का तो आज की हमारी वीडियो कंप्लीट है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर दें and don't forget to subscribe our YouTube channel and, uh, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.